अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो गए हैं और उन्हें कलर करने के लिए आप डाई का यूज़ कर रहे हैं तो यकीन करिए आप अपने ज़िंदगी की बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि जो डाई होती है ना, इसमें बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो आपके बालों को बहुत ही बुरी तरीके से डैमेज करने का काम करती है।
डाइज के अंदर PPD, ammonia, hydrogen peroxide, resorcinol, toluene नाम के हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो आपके बालों के लिए तो बहुत ख़राब होते ही हैं, ये आपके हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। अगर आप इनका कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो आपको हेल्थ से रिलेटेड भी बहुत सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएंगी। और जो केमिकल वाली डाइज होती हैं ये आपके हेयर क्यूटिकल को बहुत ही बुरी तरीके से डैमेज करने का काम करती हैं।
क्योंकि केमिकल वाली डाइज के अंदर इतने हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो आपके हेयर फॉलिकल्स को भी बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं और बालों का जो क्यूटिकल होता है, जो आपके बालों को प्रोटेक्ट करने का काम करता है, उसको भी ये बहुत ज़्यादा डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से आपके बाल झड़ते भी हैं, ब्रेक होना शुरू हो जाते हैं, बाल पूरी तरीके से ख़राब हो जाते हैं।
आपको अच्छे से समझ है इसलिए मैंने पिक्चर भी लगाई है। आप देख सकते हैं हेल्दी हेयर के क्यूटिकल और कॉर्टेक्स कैसे होते हैं, डैमेज हेयर के क्यूटिकल और कॉर्टेक्स कैसे होते हैं।
अगर आप लगातार डाई का यूज़ करेंगे अपने बालों में तो आपके बाल पूरी तरीके से झड़ जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे, फिर आप चाह के भी कुछ नहीं कर सकते।
मैंने हाल ही में एक न्यूज़ देखा था जिसमें एक 41 ईयर ओल्ड फीमेल थी जिन्होंने अपने बालों में डाई का इस्तेमाल किया था और उनके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ गए थे। इतना ज़्यादा उनका हेयर लॉस हुआ था कि आप देख सकते हैं उनके बाल ऐसे हो गए थे। तो सोच सकते हैं कि जो केमिकल वाली डाइज हैं ये आपके बालों के साथ क्या कर सकती हैं।
और नेचर ने हमें खुद इतनी सारी चीज़ें दी हुई हैं कि हमें किसी केमिकल वाली चीज़ का इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही नहीं है। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छी सी वीडियो लेके आई हूँ क्योंकि ये वीडियो बहुत ही अलग है। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही नेचुरल तरीका शेयर करने वाली हूँ अपने बालों को कलर करने का। अगर आपको अपने बालों को डार्क करना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आज मैं आप लोगों के साथ one step henna indigo process share करने वाली हूँ। Two step henna indigo process मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर शेयर किया है, वन स्टेप भी शेयर किया है, लेकिन ये वीडियो डिफरेंट है, इसको पूरा देखिएगा क्योंकि आज की जो वीडियो है ना, इसमें आपको कई सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलने वाला है, कुछ क्वेश्चन जो हम लोगों के मन में होते हैं उसका भी सॉल्यूशन मिलने वाला है। ठीक है, हाय एवरीवन, नमस्ते, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आप नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं इस तरीके की बहुत सारी यूजफुल वीडियोज़ लेके आती हूँ आप लोगों के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर भी करिएगा मेरी वीडियो को। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। देखिए, मैक्सिमम लोगों को हिना और इंडिगो दोनों से ही ये शिकायत होती है कि ये दोनों ही चीज़ें हमारे बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई बना देती हैं। तो आज मैं हिना और इंडिगो दोनों ही चीज़ों में कुछ ऐसा ऐड करने वाली हूँ जिससे ये आपके बालों को ड्राई बिल्कुल भी नहीं करेगा, आपके बालों को मॉइस्चराइज करेगा। साथ ही साथ आज मैं क्या करने वाली हूँ कि मैं अपने आधे बाल में हिना प्लस इंडिगो लगाऊंगी। हिना और इंडिगो दोनों को मिक्स करके लगाने वाली हूँ और आधे बाल में सिर्फ हिना लगाने वाली हूँ।
ताकि मैं डिफरेंस देख सकूं कि क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इंडिगो का कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता है बालों में। तो आज मैं आप लोगों का ये जो कन्फ्यूज़न है वो क्लियर करने वाली हूँ।
जिस दिन आपको अपने बालों में हीना प्लस इंडिगो लगाना है उससे एक दिन पहले या फिर दो दिन पहले आपको अपने बालों को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लेना है। और आपको बहुत सारी वीडियोस में मैंने बताया भी है कि मैं सिर्फ नेचुरल शैम्पू का इस्तेमाल करती हूँ और ये जो देख रहे हैं आप ये नेचुरल शैम्पू है। मैं अपने बालों को दो दिन पहले अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ इसी नेचुरल शैम्पू की हेल्प से। जब आपके बाल बहुत अच्छे से साफ़ सुथरे होते हैं तो जो भी आप लगाते हैं अपने बालों में तो उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो आप भी अपने बालों को एक दो दिन पहले अच्छे से क्लीन कर लीजिए। अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो लिक्विड जिसमें मैं भिगोने वाली हूँ हीना और इंडिगो को। दोनों ही चीज़ों को सेम लिक्विड में भिगोना है। और बहुत सारे लोगों को शिकायत होती है कि हीना हमारे बालों को ड्राई कर देती है, इंडिगो हमारे बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देता है। तो आपको क्या करना है, चार पाँच चम्मच के बराबर फ्लैक्स सीड यानी अलसी का बीज लेना है। अलसी का बीज बहुत सारे जेल से भरा होता है। जब इसमें आप पानी डाल के इसको बॉईल करते हैं तो बहुत सारा जेल रिलीज होता है और वो जो जेल होता है वो आपके बालों को बहुत ही अच्छे से कंडीशन करता है, मॉइस्चराइज करता है। तो आपको क्या करना है, बड़े चम्मच से चार पाँच चम्मच के बराबर फ्लैक्स सीड लेना है और उसमें आपको पानी डालना है, अच्छा खासा पानी डाल देना है। अब हमें क्या करना है कि इसको गैस पे रख देना है और अच्छे से बॉईल करना है। हमें जो जेल है वो थिन चाहिए, बहुत ही गाढ़ा जेल हमें नहीं चाहिए, तो इसलिए आपको इसको बहुत देर तक बॉयल नहीं करना है। एक बार अच्छा सा बॉयल आ जाता है तो पाँच मिनट के लिए इसको और पकाइए। जब आपको लग रहा है कि, कि थिन जेल बन के तैयार हो गया है, पतला जेल बन के तैयार हो गया है, तब हमें गैस बंद कर देना है। आप देख सकते हैं ये बहुत थिक जेल नहीं है, थिन जेल है और हमें ऐसा ही जेल चाहिए। और ये पूरी तरीके से ठंडा नहीं होना चाहिए, गर्म होना चाहिए। बहुत हॉट नहीं होना चाहिए, बहुत कोल्ड नहीं होना चाहिए, गुनगुना गर्म होना चाहिए, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि जेल को स्ट्रेन कर लेना है। आप देख सकते हैं मैंने जेल स्ट्रेन कर लिया है और ये गुनगुना गर्म जेल है। अब हमें क्या करना है कि लोहे की एक कढ़ाई लेनी है और इसमें हीना डालना है। आप किसी भी ब्रांड का हीना यूज़ कर सकते हैं, बस वो हीना पूरी तरीके से प्योर होना चाहिए। आप अपने बाल के हिसाब से इसकी क्वांटिटी रखिएगा। मैं अपने बालों के हिसाब से इसकी क्वांटिटी को रख रही हूँ, प्लस मैं इंडिगो भी इस्तेमाल करने वाली हूँ, तो आपको बहुत ज़्यादा हीना यूज़ नहीं करना है। और सिर्फ हीना को ही लोहे के बर्तन में भिगोना है, इंडिगो को नहीं, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो हमें क्या करना है कि हीना ले लेना है। अब इसमें आपको कुछ भी ऐड नहीं करना, ना आंवला ऐड करना है, ना आपको हिबिस्कस ऐड करना है, ना शिकाकाई, कुछ भी आपको ऐड नहीं करना, सिर्फ हीना ही इसमें रहना चाहिए। और आपको जो फ्लैक्सीड जेल है उसी की हेल्प से पेस्ट बनाना है।
फ्लैक्सीड जेल हल्का गर्म होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए फ्लैक्सीड जेल। मैं बार बार ये बात बोल रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अब देखिए, जब आप स्टार्टिंग में इसको मिक्स करेंगे तो आपको बहुत सारे लम्प्स नज़र आएंगे, लेकिन आपको क्या करना है कि इसको लगातार चलाते रहना है। जैसे मैं यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ, अगर आपके पास विस्कर है तो विस्कर की हेल्प से इसको अच्छे से चला लीजिए। तो देख रहे हैं आप मैं कितना मेहनत से इसको मिक्स कर रही हूँ। तो जब आप बहुत देर तक मिक्स करेंगे तो इसका बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। जब आप फ्लैक्सीड जेल की हेल्प से पेस्ट बनाते हैं ना, तो थोड़ा सा आपको मिक्स करना पड़ता है। स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि बहुत लम्प्स बन गए हैं, लेकिन जब आप लगातार इसको थोड़ी देर तक मिक्स करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो जाता है, लम्प्स सारे खत्म हो जाते हैं। अब इसको ढक के पूरी रात भर के लिए आपको छोड़ना है, पूरे रात भर के लिए छोड़िएगा। इस बात का ध्यान रखना है आपको कि हिना को पूरी रात छोड़ना है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब आपका हिना तैयार हो गया है तब हम लोग इंडिगो को भिगोएंगे। इंडिगो को सिर्फ 15 मिनट के लिए भिगोना होता है, उससे ज़्यादा नहीं। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे खादी इंडिया का इंडिगो पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि 100% नेचुरल है, कोई केमिकल नहीं है इसमें। तो मुझे पर्सनली ये जो ब्रांड है वो काफ़ी पसंद है, बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा आपकी मर्जी है कि नहीं। लेकिन यहाँ पे आप जैसे देख भी सकते हैं मैंने इसी ब्रांड को यूज़ किया है क्योंकि मैं इसे काफ़ी पसंद करती हूँ। अब यहाँ पे देखिए, आपको इंडिगो पाउडर में भी कुछ भी ऐड नहीं करना, इसमें सिर्फ आपको फ्लैक्सीड जेल ऐड करना है, वो भी गुनगुना गर्म। पूरी तरीके से ठंडा नहीं होना चाहिए फ्लैक्सीड जेल, गुनगुना गर्म होना चाहिए। जब आप इसको स्टार्टिंग में मिक्स करेंगे तो आपको बहुत सारे लम्प्स नजर आएंगे, जैसे कि हिना में नजर आ रहे थे। लेकिन जब आप इसे लगातार खूब अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, चलाते रहेंगे, थोड़ा मेहनत करेंगे ना, तो बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बन जाएगा। अब इसको ढकिए, सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है, सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए। हिना को रात भर छोड़ा हमने, इसको सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए छोड़ना है। अब देखिए रात भर हो चुके हैं। जब हिना प्रिपेयर हो गई थी तब हमने इंडिगो को भिगोया, क्योंकि इंडिगो सिर्फ पंद्रह मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं हिना के चारों तरफ आप कलर देखिए, ये अपना डाई भी अच्छे से रिलीज कर चुकी है और जो कढ़ाई का कलर है, आयरन का जो कलर है, वो भी इसमें आ गया है। ये थोड़ी काली काली आपको दिख रही होगी। अच्छे से मिक्स कर लीजिए एक बार इसको। अब मैं इसे दो तरीके से अपने बालों में लगाने वाली हूँ। एक बॉल में मैं क्या करूंगी कि हिना लूंगी और इसमें इंडिगो डालूंगी। जिस बॉल में मैंने जितना हिना लिया है उतना ही मैं इसमें इंडिगो डालूंगी। तो हिना और इंडिगो का बराबर रेशियो मैंने मिक्स किया है, ठीक है। अभी इस जो इंडिगो आप देख रहे हैं, पंद्रह मिनट के बाद देखिए हमारा इंडिगो बन के तैयार हो गया। अपनी डाई ये रिलीज कर चुका है। ये कोई केमिकल वाली डाई नहीं है, तो ये आपको बहुत एकदम काला वाला कलर नहीं देगा, लेकिन बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है। कैसा आया है वो मैं आगे दिखाऊंगी आप लोगों को। तो मैं क्या करूंगी कि हिना और इंडिगो को एक साथ एक बॉल में तैयार करूंगी और एक बॉल में मैं सिर्फ हिना रखूंगी, क्योंकि आधे बाल में मैं हिना प्लस इंडिगो लगाने वाली हूं और आधे बाल में सिर्फ हिना लगाने वाली हूं, ताकि मैं देख पाऊं कि हिना प्लस इंडिगो लगाने से कितना इंटेंस कलर आता है। तो देख सकते हैं आप, ये हिना प्लस इंडिगो मेरा बन के तैयार हो गया है। तो इसको मैं हाफ बालों में लगाऊंगी और हाफ बाल में सिर्फ मैं हीना लगाने वाली हूँ, जिसको मैंने लोहे की कढ़ाई में बना के तैयार किया है। तो आप देख सकते हैं जो बॉल है उसमें हीना प्लस इंडिगो है और ये जो कढ़ाई है इसमें सिर्फ हीना है। अब इसको लगाने से पहले मैं आप लोगों को अपने बाल दिखा दूं। वैसे तो मेरे बहुत सारे वाइट हेयर्स नहीं हैं, बहुत ही थोड़े मोड़े हैं जो कि उतना पता भी नहीं चलते। तो मैं आप लोगों को पहले एक बार दिखा देती हूँ कि हिना लगाने से पहले, हिना प्लस इंडिगो लगाने से पहले मेरे बाल कैसे दिख रहे हैं। तो ये हैं मेरे पहले के बाल और आप देख सकते हैं मेरे बाल पूरी तरीके से साफ सुथरे हैं। अब मैं क्या करूँगी कि अपने बाल को दो पार्ट में डिवाइड कर लूँगी, जैसे कि मैंने कर भी लिया है। अब मैं सबसे पहले लगाऊंगी henna plus indigo half hair में, और हाफ हेयर में सिर्फ मैं हीना लगाने वाली हूँ। अगर आपको हीना का कलर उतना पसंद नहीं है ना, तो इन दोनों ही तरीकों से आप डार्क कलर अचीव कर सकते हैं, क्योंकि जब आयरन पैन में आप हीना को भिगोते हैं ना रात भर के लिए, तो उसका कलर भी बहुत ही डार्क आता है। मेहंदी का जो चटक वाला ऑरेंज टोन होता है वो नहीं आता। तो अगर आपको वो टोन ऑरेंज वाला नहीं पसंद है तो आप इसको लोहे के बर्तन में भिगो के यूज़ किया करिए। अब हाफ हेयर में मैं क्या करूँगी कि लगाऊंगी हीना। जैसे कि आपने देखा हाफ हेयर में मैंने इंडिगो प्लस हीना लगा लिया है ऑलरेडी। अब हाफ हेयर में सिर्फ हीना में लगाऊंगी। अच्छे से पहले स्कैल्प कवर कर लूँगी, उसके बाद पूरे बालों की लेंथ में लगाऊंगी। और इन दोनों ही चीज़ों को लगा के कम से कम मैं पाँच छः घंटे छोड़ती हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमें तो बहुत सिर दर्द होने लगता है, तो अगर आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम है कि देर तक छोड़ने पे सिर दर्द हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि आप इतना लंबा मत छोड़िएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको इन सारी चीज़ों का इंटेंस और गहरा कलर चाहिए तो थोड़ा लंबा छोड़ना पड़ता है। नेचुरल चीज़ें हैं तो थोड़ा सा टाइम लेती हैं अपना काम करने में, धीरे धीरे अपना कलर रिलीज़ करती हैं आपके बालों में। तो इसीलिए मैं इसको पाँच छः घंटे के लिए छोड़ देती हूँ। उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपना हेयर वॉश कर लेती हूँ। और 48 आवर्स तक आपको कोई शैम्पू वैम्पू नहीं करना, ना ही अपने बाल धुलने हैं। जो भी आपको करना है अपने बालों में वो 48 आवर्स के बाद ही करना है। अभी आप देख सकते हैं ये जो आप मेरे बाल देख रहे हैं, इस साइड मैंने हीना लगाया था और आपको हीना का कलर भी दिख रहा होगा मेरे बालों में। मेरे बाल पूरी तरीके से काले नहीं हुए हैं। आपको हीना का जो इफेक्ट है वो मेरे बालों में दिख रहा होगा, वो जो रिफ्लेक्शन होता है हीना के कलर का वो आपको दिख रहा होगा, है ना। तो इस साइड आपको मैंने अच्छे से अपने बाल दिखा दिए। अब मैं इस साइड अपने बाल दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं इस साइड कंपेरेटिवली आपको मेरे बाल ज़्यादा काले लग रहे होंगे इस साइड के कंपेयर में, है ना। आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं लग रहा होगा, लेकिन लेकिन डेफिनेटली इस साइड के बाल ना मेरे काले हुए हैं। देख सकते हैं आप, मेरे बालों में आपको कोई मेहंदी का रिफ्लेक्शन नहीं दिख रहा होगा, आपको मेरे बाल काले दिख रहे होंगे। तो अगर आपको डार्क करने हैं अपने बाल तो हीना प्लस इंडिगो बेस्ट है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उतना कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फ़र्क पड़ता है। आप खुद मेरे बाल देखिए, आपको काले लग रहे होंगे इस साइड के, और इस साइड आपको हीना का जो कलर का रिफ्लेक्शन है वो आ रहा होगा। मेरे बाल वैसे तो काले हैं तो उतना खास कोई फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन फ़र्क ज़रूर पड़ा है। हीना प्लस इंडिगो ज़्यादा काला लग रहा था और हीना जो मैंने लगाया उसमें थोड़ा सा ऑरेंज स्टोन ज़रूर आ रहा था। तो अगर आपको अपने बाल डार्क करने हैं तो मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप henna plus indigo one step कर लीजिए या फिर henna plus indigo two step process कर लीजिए। आप देखिए इस साइड के मेरे बाल कितने काले नज़र आ रहे हैं। अगर मैं हीना वाली साइड से कंपेयर करूं तो इस साइड के बाल ज़्यादा काले नज़र आ रहे हैं और ये आप खुद भी देख रहे हैं। इस साइड आप देखिए आपको हीना का रिफ्लेक्शन आ रहा है, मतलब हीना का जो कलर है वो दिख रहा है, लेकिन इधर साइड नहीं दिख रहा है। इधर साइड बाल ज़्यादा काले लग रहे हैं। तो अगर आपको डार्क हेयर अचीव करना है तो आप henna plus indigo one step process कर लीजिए, वो भी अच्छा है, या फिर टू स्टेप कर लीजिए। टू स्टेप प्रोसेस ज़्यादा इफेक्टिव है और उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उस वीडियो को ज़रूर चेक कीजिएगा।
इस हीना इंडिगो को लगाने के बाद मेरे बाल बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज्ड और हाइड्रेट हो गए हैं। मेरे बाल बिल्कुल भी ड्राई नहीं हुए। अगर आप इसी तरीके से हीना और इंडिगो लगाते हैं ना तो आपके बाल कभी भी ड्राई नहीं होते। तो बजाय पानी में भिगोने के आप इसको फ्लैक्सीड का जो जेल होता है उसमें भिगोइए। लेकिन अगर आप बहुत गाढ़ा जेल बनाएंगे तो उसमें अच्छे से ये भींग नहीं पाएगा, इसीलिए पतला जेल बनाना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। आपने देखा मैंने बहुत अच्छे से जब मिक्स किया ना तो बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बना। पहले मैंने एक बार और ट्राई किया था तो उसमें क्या हुआ था कि लम्प्स बन गए थे, लेकिन बस यही टेक्निक है कि आपको खूब अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपके पास विस्कर है ना तो उससे भी आप मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने बालों को नेचुरल तरीके से कलर कर लेंगे और अगर आप इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल लगातार करते हैं तो आपके बाल वापस से काला भी होना शुरू हो जाते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इस तरीके की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा प्लीज़, और शेयर कर दीजिएगा आप जहाँ जहाँ शेयर कर सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।